Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning, नमस्कार। आज black magic of short tricks के अंदर मैं आपके लिए लेके आया हूँ कुछ ऐसे बेहतरीन प्रेपोजिशंस जो आप किसी पर्टिकुलर वर्ड के साथ शायद यूज करते हैं और अगर नहीं कर पाते हैं तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आपको वो करेक्ट प्रेपोजिशंस कुछ पर्टिकुलर वर्ड्स के साथ यूज करने चाहिए ताकि ताकि आपका जो कम्युनिकेशन है, ताकि आपका जो बातचीत करने का जो तरीका है वो थोड़ा इफेक्टिव हो पाए, लोगों के ऊपर उसका थोड़ा बेहतर इंप्रेशन जो है वो पड़ पाए। ठीक है, तो आइए डिस्कशन करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सिखाना चाहता हूं कुछ रेगुलर कन्वर्सेशन के सेंटेंसेस। ठीक है, तो आपके सामने देखिए यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा हुआ है, have you heard of COVID nineteen, have you heard about COVID nineteen. क्या कोविड नाइनटीन के बारे में आपने सुना? देखिए जनरली मैं बात करूं तो बहुत से लोग इस सेंटेंस को बोलते हैं कि have you heard about COVID nineteen. क्या ये सेंटेंस सही है? आइए समझने की कोशिश कीजिएगा। जब भी हम बात करते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ समथिंग की, देखिए कोविड नाइनटीन की बात हम कर रहे हैं, आप सिर्फ इतना पूछना चाह रहे हैं किसी सामने वाले से कि क्या तुमने कोविड नाइनटीन के बारे में सुना है? हाँ भाई सुना है, वो है, ये हमें पता है कि वो एग्जिस्ट करता है। तो जब हमारे सामने ये एक्सप्रेशन होता है कि हम किसी चीज के एग्जिस्टेंस की बात करते हैं, ठीक है, तो आपको सेंटेंस बोलना कैसे चाहिए बहुत ध्यान से देखिए। Have you heard of COVID nineteen, क्या बोलना होगा? Have you heard of COVID nineteen. तो हर्ड के साथ या हियर के साथ जो प्रेपोजिशन जाएगा वो ऑफ होगा, ना कि अबाउट होगा। तो क्या जो हर्ड अबाउट बोलते हैं वो गलत बोलते हैं? क्या जो लोग हर्ड अबाउट बोलते हैं वो गलत बोलते हैं? तो आइए जानते हैं अगले सेंटेंस से, have you heard about the symptoms of COVID nineteen. क्या कोविड नाइनटीन के सिम्टम्स के बारे में आपको पता है? कोविड नाइनटीन के बारे में कुछ जानकारियां हैं आपके पास? क्या उनके बारे में आपने सुना है? बहुत ध्यान से समझिएगा। Expression the details of something, जब आपके सामने ना ऐसा एक्सप्रेशन आ जाए जहां पे डिटेल्स के बारे में आप बात कर रहे हो तो आपको यूज करना चाहिए, आपको यूज करना चाहिए हर्ड अबाउट या हियर अबाउट। ठीक है, यानी ये जो सेंटेंस है भाई ये करेक्ट हो गया। तो बात समझ में आई कब हम बोलते हैं हियर ऑफ और कब हमें बोलना चाहिए हियर अबाउट। ठीक है, हियर ऑफ जब सिंपली हम बात करते हैं किसी चीज के एग्जिस्टेंस की, हाँ भाई मुझे पता है। ठीक है, और अबाउट का यूज हम तब करते हैं जब हम उसके डिटेल्स में जाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, अगले सेंटेंस पे आते हैं, I am sure about winning the game. बहुत सारे लोगों को बोलते हुए सुना है, बोलते हैं I am sure about winning the game, मैं गेम जीतने के बारे में बिल्कुल श्योर हूं। ना ना ना, गलत हो जाएगा। ध्यान दीजिए, श्योर के साथ लगने वाला जो प्रेपोजिशन है डियर वो होता है of. I am sure of winning the game. ठीक है, तो आज के बाद गलती मत करिएगा, श्योर आएगा तो ऑफ लगाइए, I am sure of the match, ना कि I am sure about the match. ठीक है, अगले सेंटेंस पे आते हैं, they were not aware about your problem, they were not aware about your problem.
आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बोलते हैं नॉट अवेयर अबाउट. अगर आप ऐसा बोलते हैं तो मत बोलिएगा, क्योंकि अवेयर के साथ लगने वाला जो प्रेपोजिशन है that is of. Aware of your problem, they were not aware of your problem. Clear हो गई बात? तो अवेयर के साथ हमेशा ऑफ का यूज करिए, अबाउट लगाते हैं तो बंद कर दीजिए। चलिए अब समझिएगा, लेकिन, लेकिन होता क्या है, अगर आपके सामने अवेयरनेस वर्ड आ जाएगा, अगर आपके सामने अवेयरनेस वर्ड आ जाएगा तो आपको लगाना पड़ेगा अबाउट। समझिएगा, there is no awareness about COVID nineteen, there is no awareness about COVID nineteen. जब अवेयरनेस होगा तो अबाउट लगाइए, लेकिन अवेयर होगा तो ऑफ लगाइए। है ना मजेदार बात? चलिए आगे देखते हैं। I have never been in Japan, मैं कभी जापान गया ही नहीं है, मैं कभी जापान में था ही नहीं, ये आप बोलना चाहते हैं। अब देखिए एक्सप्रेशन का फर्क किस तरीके से पड़ता है, बहुत ध्यान से समझिएगा। अगर आप ऐसा बोलते हैं तो आपको बोलना होगा I have never been to Japan. अब आप लोग सोचेंगे कि भाई ये टू कैसे हो गया, अभी तो हम इन जानते थे। तो समझिए इन भी होता है, लेकिन इनका कंडीशन क्या होगा वो मैं अभी आपको बताता हूं। फिलहाल आप देखिए कि जब भी हम बात करेंगे has been, have been, had been की, has been, have been, had been की हम बात करेंगे तो आपको यूज करना पड़ेगा टू। क्या यूज करना पड़ेगा? टू का इस्तेमाल आपको करना पड़ेगा जब भी ये तीन कंडीशंस आपके सामने आएंगी। पर बट लेकिन ऐसा भी होता है कि जब आप इन तीन कंडीशंस को छोड़ के आप यूज करते हैं इज, वॉज, वर, जब आप ऐसे ऑक्सिलरी वर्ब्स लेके आते हैं तो आप जा सकते हैं किसके साथ? इनके साथ, और जाना ही पड़ेगा, वही होगा आपका करेक्ट प्रेपोजिशन। तो I was never in Japan. तो फिर से एक बार देख लेते हैं, I have never been to Japan but I was never in Japan. Clear हो गई बात? चलिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि ये सेशन आपको कैसा लग रहा है और कैसा अभी तक लगा है। चलिए एक और डिस्कशन कर लेते हैं। Let's go for shopping, let's go for shopping. बहुत से लोग बोलते हैं चलो भाई शॉपिंग के लिए चलते हैं, लेट्स गो फॉर शॉपिंग। कहीं आप भी तो ऐसा नहीं बोलते। अगर बोलते हैं तो देखिए क्या बोलना चाहिए अब आपको, समझिएगा। Talking about sporting and leisure activities, talking about sporting और लीजर एक्टिविटीज, जब आप लीजर एक्टिविटीज की बात करते हैं या स्पोर्टिंग एक्टिविटीज की बात करते हैं तो देखिए आपको बोलना क्या चाहिए, लेट्स गो शॉपिंग, यानी फॉर का इस्तेमाल अब नहीं करेंगे, तो क्या बोलेंगे, लेट्स गो शॉपिंग। ठीक है, एक और एग्जांपल से समझिएगा, we will go riding. Riding कैसा है भाई, आपको स्पोर्टिव है, आपको वो आनंद देगा, एक लीजर एक्टिविटी जो अपने बचे हुए समय में आप करते हैं राइडिंग, तो आपको कहना पड़ेगा वी विल गो राइडिंग। ठीक है, तो एक सेंटेंस बहुत प्यारा सा देखिए आपके सामने आ चुका है, I met with your friend, I met with your friend. क्या मीट के साथ विद का यूज होता है? बहुत से लोग करते हैं, तो मीट वर्ड के साथ विद का यूज मत कीजिए। कब नहीं करते जरा देखिए, समझिएगा। जब हम पर्संस को अटैच करते हैं, जब हम पर्संस को ऐड करते हैं, मैं तुम्हारे दोस्त से मिला यानी किसी इंसान से मिला, और जब ये कंडीशन होती है तो आपको कहना चाहिए आई मेट योर फ्रेंड, जब किसी इंसान से मिला। लेकिन बहुत ध्यान से देखिए, लेकिन होता है क्या, जब आप इंसान को छोड़ के किसी और चीज़ से मिल जाते हैं। जैसे यहाँ दिया हुआ है मिसफॉर्च्यून, यानी बदकिस्मती से आप मिले, दुर्भाग्य से आप मिले, ठीक है? तो यहाँ पे जो आपको यूज़ करना पड़ेगा, भाई देखो फॉर समथिंग, वहाँ पे पर्सन था इसलिए आपने विद का यूज़ नहीं किया, यहाँ पे समथिंग है, आपको कहना पड़ेगा, आपको कहना पड़ेगा I met with my friend, ठीक है, या I met with misfortune, I met with misfortune. जैसे कई लोग कहते हैं कि भाई I met with an accident, I met with an accident. अब ऐसा हम लोग क्यों कहते हैं I met with an accident? क्योंकि एक्सीडेंट जो है वो कोई पर्सन नहीं है, इस वजह से हमें वहाँ पे जोड़ना पड़ेगा, इस वजह से हमें वहाँ पे जोड़ना पड़ेगा I met with an accident. तो मैं राहुल से मिला, I met Rahul, लेकिन मैं एक्सीडेंट से मिला या मेरा एक्सीडेंट हुआ, I met with an accident, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आज के बाद आप इन प्रेपोजिशंस को बहुत सही तरीके से और इन शब्दों के साथ यूज करेंगे और अपने कम्युनिकेशन को बेहतर बनाते चलेंगे। सेशन पसंद आया होगा तो लाइक जरूर करिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक इसको पहुँचाने की कोशिश कीजिएगा। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.